आज के समय में पाँच व्यक्ति में से एक व्यक्ति ऐसा है जो कि जोड़ों के दर्द से परेशान है। ये बीमारी बढ़ती ही जा रही है। जोड़ों का दर्द केवल घुटनों का ही नहीं होता दोस्तों, बल्कि शरीर का हर वो अंग जहाँ पर दो हड्डियाँ आपस में जुड़ती हैं। जोड़ों में होने वाला जो दर्द होता है दोस्तों, इसे ही हम कहते हैं अर्थराइटिस का दर्द कहलाता है, जिसे कि हम गठिया भी कहते हैं। थोड़ा बहुत दर्द होता है दोस्तों तो थोड़ी सिकाई से, तेल की मालिश से ठीक हो जाता, परंतु जब यह दर्द ज़्यादा बढ़ जाता है, ज़्यादा लंबा पुराना हो जाता है दोस्तों, तब तो इस बीमारी को ठीक करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो कई बार हमारे पैर ही ख़राब से होने लगते हैं। पुराने समय में तो दोस्तों एक उम्र के बाद ही जोड़ों का दर्द होता था, परंतु आजकल तो यंग एज में भी जोड़ों का दर्द देखा जा रहा है, चाहे घुटनों का हो, चाहे गर्दन का दर्द हो, चाहे फिर हाथों की कलाई का दर्द हो। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो मैं नुस्खा शेयर कर रही हूँ, इसके लिए यहाँ मैंने लिया है दूध। दूध अपने आप में एक संपूर्ण आहार है। भरपूर मात्रा में दूध में कैल्शियम होता है, vitamin A, vitamin B complex और भरपूर मात्रा में विटामिन डी होता है, जो कि हमारी हड्डियों को मजबूती बनाता है, हमारे दिल और दिमाग और हमारे शरीर को मजबूती देता है दूध। दूध में यदि आप घी मिला लेंगे दोस्तों, वो भी गाय का शुद्ध घी, तब तो आप ये सोचिए कि आपको जोड़ों के दर्द से तुरंत ही राहत मिलेगी। दोस्तों भले आप <clears throat> बड़ी चम्मच घी ना खाएँ, एक छोटी चम्मच ही आप घी का सेवन करें, परंतु दिन में एक बार आधी छोटी चम्मच घी जरूर खाएँ। हमारी हड्डियों को, जोड़ों को ग्रीस मिलता है और हड्डियों में फ्लेक्स, फ्लेक्सिबिलिटी आती है दोस्तों घी खाने से। तो बिल्कुल वन फोर्थ चम्मच ही ले सकते हैं, वजन नहीं बढ़ाना चाह रहे हैं तो, और दुबले पतले हैं दोस्तों तो पूरी एक चम्मच घी दूध में डालकर जरूर खाएँ। दूसरी चीज़ दोस्तों जो मैं ले रही हूँ यहाँ पर हल्दी। बहुत कम चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों, दूध के साथ सिर्फ आपको घी और हल्दी लेना। हल्दी जो कि एंटीसेप्टिक होती है, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है और ख़ासकर जोड़ों के दर्द को खींच लेती है। जोड़ों के दर्द में यदि सूजन आ जाती है उसे भी हल्दी बिल्कुल ही ठीक करती है। और ख़ासकर दोस्तों गठिया जैसी बीमारी के लिए तो हल्दी रामबाण नुस्खा है। पुराने समय में भी आपने देखा होगा, बहुत ज़्यादा जब जोड़ों में दर्द होता था ना, घुटनों में, तो पुराने लोग क्या करते थे, हल्दी को तेल में मिलाकर, सरसों तेल में मिलाकर घुटनों पर लगा लेते थे, तो त्वचा में ही जाने से इसका असर हो, हो जाता दोस्तों। फिर जब हम इसका सेवन करेंगे, हम इसे लेंगे दूध के साथ डालकर, जब हम इसे पियेंगे दोस्तों, तो हमारे शरीर के अंदर जाकर यह हमारे जोड़ों के दर्द को खींचेगी, दर्द निवारक होती है, सूजन को ख़त्म करती है। और साथ ही ये जो हम दूध बना रहे हैं दोस्तों, इसे मीठा करने आपको यहाँ लेना है गुड़। भरपूर मात्रा में आयरन होता है, हमारी हड्डियों को और हमारे शरीर को मजबूती देता है गुड़।
जो लोग एनीमिक हैं उन्हें तो गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए। और जो गुड़ होता है दोस्तों हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है, हमारे स्ट्रेस को कम करता है और गुड़ खाकर आ, हमारा डाइजेशन भी अच्छा रहता है। तो दूध अच्छा उबलने लगा, आप देख सकते हैं दोस्तों। इस उबलते हुए दूध में अब आप सबसे पहले गुड़ डाल लें। थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो गुड़ का बड़ा टुकड़ा डाल लें और मीठा कम पसंद करते हैं, वजन कम करना चाहते हैं तो फिर गुड़ का छोटा सा टुकड़ा डालें। तो यहाँ पर मैंने गुड़ डाल दिया है और इस दूध को आप खुद भी लें, अपने बच्चों को भी दें दोस्तों, क्योंकि आजकल जोड़ों के दर्द की समस्या उम्र से पहले ही बढ़ती जा रही है। ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा उम्र में आएंगे हम तभी हमें जोड़ों का दर्द होगा, समय से पहले ही आजकल ये चीज़ देखने मिल रही दोस्तों। तो इसके लिए कुछ तो हमारा खान पान है, हमारी जीवन शैली है, जो हम बाहर का खाना खाते हैं, तेल मिर्च मसाले वाला जंक फूड वो भी है। उसके अलावा हमारी जीवन शैली है, देर से खाना खाना, जल्दी सोना नहीं, रात को देर तक के सोना और सुबह देर से उठना, तो ये सब चीज़ों के कारण भी हमारी लाइफ बहुत डिस्टर्ब हुई है। हल्दी डाल दी दोस्तों मैंने, इसमें आधी चम्मच हल्दी डाली है, गुड़ डाल दिया और दूध को बढ़िया उबाल लिया है और गर्मा गर्म ये दूध बनकर तैयार है। और बस इस दूध को सर्व करें। सर्व करते समय ही आपको इसमें घी मिलाना है। घी आपके हड्डियों को मजबूती देगा, आपके जोड़ों में ग्रीस आएगी और आपको जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। तो अब आप देख सकते हैं दूध तैयार है और इस दूध को आप कोशिश करें दिन में कभी भी ले सकते हैं। रात को लेंगे दोस्तों तो सुबह उठकर आप खुद में फुर्ती महसूस करेंगे, ताजगी महसूस करेंगे, हड्डियों के दर्द से आपको राहत मिलेगी। एक चम्मच यहाँ पर मैंने गाय का घी लिया है और घी डालकर खूब अच्छी तरह से इसे मिक्स करें और गरम-गरम इस दूध का सेवन करें। कुछ दिन लगातार करें, एक सप्ताह में ही आपको अंतर महसूस होने लगेगा कि अरे वाह, हमें जोड़ों का दर्द कम हो रहा है और धीरे-धीरे आपको बिल्कुल ही राहत मिलेगी। तो इसे आप ज़रूर फॉलो करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, Shikha Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching my.